हाय, वेलकम बैक. आप जो देख रहे हो ये सुंदर सी डिश, ये है दलिया, मूंग दाल और बहुत सारी सब्जियों से बनी हुई एक बेहद टेस्टी और बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस खिचड़ी। गुजरात में है फेमस FadaNiKhichdi, जो होता है दलिए की खिचड़ी मूंग दाल के साथ। हम इसे बना रहे हैं खूब सारी सब्जियों और स्प्राउट्स के साथ, बहुत न्यूट्रिशियस। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने लिया है एक कप दलिया। आप कोई भी एक कटोरी या कप का मेजर सेट कर लो। आधा कप है पीली मूंग की दाल। एक बड़ा साइज़ का प्याज लेके चॉप कर लिया है लंबा लंबा। एक बड़ा टमाटर चॉप कर लिया है। हरा धनिया है, एक बड़ा चम्मच लहसुन, एक बड़ा चम्मच अदरक और एक बड़ा चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट है। इससे बनेगी बेसिक खिचड़ी। न्यूट्रिशन ऐड करते हैं। मैंने लिया है एक कप भर के चॉप किया हुआ गाजर, आधा कप हरे मटर, आधा कप लिया है कॉर्न मकई और एक कप भर के मेरे पास है हरी मूंग दाल के स्प्राउट्स। ये सब्जियां हम ऐड करेंगे एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन के लिए और, और बहुत ज़्यादा टेस्ट के लिए। पहले इस मूंग दाल को अच्छे से धो लेते हैं। भिगोने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ तीन चार बार उसे धो के साफ़ पानी में क्लीन कर लेते हैं। दलिए को धोने की ज़रूरत नहीं है, आ, लेकिन फिर भी हल्के हाथों से जल्दी से एक बार धो लेते हैं, रगड़ के धोने की ज़रूरत नहीं है। बस इसको साइड में रख लिया। अब शुरू करते हैं। एक प्रेशर कुकर लेते हैं। मैं बनाऊंगी इसे घी में, आप चाहें तो ऑयल यूज़ कर लें। एक टेबलस्पून मैंने घी लिया है। गरम होते ही आधा चम्मच जीरा ऐड कर रही हूँ। जीरा जैसे ही थोड़ा सा ये तड़केगा उसमें अदरक, लहसुन और जो हरी मिर्च का पेस्ट है, इन सबको ऐड करके अच्छे से थोड़ा सा कुक कर लेंगे ताकि अच्छी खुशबू सी आ जाए। फिर इसमें ऐड कर सकते हैं जो चॉप करके रखे हैं प्याज। प्याज ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और तब तक कुक करेंगे जब तक ये हल्के से ट्रांसपेरेंट दिखने शुरू हो जाएं और सॉफ्ट हो जाएं। ब्राउन नहीं करना है, तीन से चार मिनट में ये हल्के सॉफ्ट हो जाएंगे और ऐसे दिखना शुरू हो जाएंगे। बस ये स्टेज पे इसमें टमाटर ऐड कर लेते हैं। टमाटर को मिक्स करके उसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक का और आधा चम्मच हल्दी का। चार से पाँच मिनट में टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएंगे। ढांकने की ज़रूरत नहीं है, गैस को मीडियम पे रखेंगे और बस यूं घुमाते रहेंगे। अब ये टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं।
अब इसमें ऐड कर देते हैं सबसे पहले गाजर। गाजर को ऐड करके मिक्स करके एक मिनट तक कुक होने देंगे। उसके बाद हम अगली सब्ज़ी ऐड करेंगे। हर सब्ज़ी को डाल के एक मिनट तक कुक करेंगे ताकि वो गर्म हो जाए और फिर अगली सब्ज़ी डालेंगे। अब जा रहे हैं कॉर्न, इसको भी मिक्स करके एक मिनट कुक करेंगे। ये एक एक सब्ज़ी को मैं टर्न बाय टर्न इसलिए डाल रही हूँ ताकि आ, कुकर के अंदर टेम्परेचर जो है खाने का वो एक मेंटेन रहे गर्म। अगर हम सब चीज़ें एक साथ डाल देंगे तो अचानक से प्याज टमाटर गर्म थे, सारी सब्जियां बाहर से जा रही हैं, टेम्परेचर ठंडा हो जाएगा, इसलिए। अब आपने देख लिया कि मैंने सारी सब्जियां ऑलमोस्ट इसमें डाल दी हैं, स्प्राउट्स भी चले गए। एंड में जा रहा है हरा मटर, हरे मटर को डाल के मिक्स कर लिया है अच्छे से। इतनी सारी सब्जियां आ गई हैं इसमें, ये ऑलरेडी इतना कलरफुल दिखने लग गया है। अब इसमें थोड़े मसाले डालेंगे। एक छोटा चम्मच भर के धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और दाल और दलिए के लिए आधा चम्मच नमक। सारी चीज़ों को एक बार बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हम डालते हैं जो पीली मूंग की दाल को धो के रखा था। दाल डाल के फिर से इसको घुमा के एक मिनट गर्म होने देंगे हर चीज़ को। अब डाल देते हैं धो के रखा हुआ दलिया। अब दलिया डालने के बाद में सारी चीज़ें डल चुकी हैं। साइड में पानी को मैंने बॉईल होने के लिए रखा हुआ है। इसमें हम जो पानी यूज़ करेंगे वो गर्म किया हुआ यूज़ करेंगे। फिर से वही कारण है कि अगर हमने सादा पानी डाल दिया तो जब तक पानी और ये सब चीज़ें उबलने होंगी तब तक दलिया पूरा गल के पिघल जाएगा, उसमें पेस्ट हो जाएगा। इसलिए हम पानी गर्म यूज़ कर रहे हैं। मैंने चार कप पानी को गर्म किया है, एकदम बॉइलिंग। हमने एक कप दलिया लिया था तो दो कप पानी है उसके लिए, आधा कप दाल थी तो एक कप पानी है दाल के लिए और सारी सब्जियों के लिए एक कप पानी। तो चार कप का आपको हिसाब मैंने बता दिया। अब क्योंकि पानी भी गर्म डाल दिया है, इसमें फटाफट सीटी आ जाएगी। थोड़ा सा हरा धनिया इसमें ऐड करते हैं और एक चम्मच घी का। अच्छे से सब कुछ गर्म होना शुरू हो चुका है, आपको दिख रहा है ऑलरेडी बॉईल होना शुरू हो चुका है। अब ढक्कन लगा के सिर्फ एक सीटी हम इसको लगाएंगे, बस एक सीटी आ जाएगी कुकर की। आप गैस बंद कर देना और उसे 15 से 20 मिनट तक खोलना मत, जब तक अपने आप प्रेशर चला जाए। ये देखिए 15 से 20 मिनट बाद मैंने कुकर खोला है, प्रेशर जा चुका है और ये कलरफुल सी खिचड़ी रेडी है। मैंने बनाई है ये थोड़ी सी गाढ़ी थिक पुलाव जैसी खिचड़ी। अगर आपको पतली चाहिए तो अब इसमें कुकर खोलने के बाद आप बॉइलिंग पानी ऐड कर लेना थोड़ा सा, जितना आपको चाहिए, और मिक्स कर लेना।
बहुत ही टेस्टी और आपने देख लिया है पावर पैक्ड न्यूट्रिशन है, खूब सब्जियां हैं इसमें। थोड़ा सा ऊपर से घी स्प्रिंकल कर देते हैं और घी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और घी वाकई में एक हेल्दी आइटम है खिचड़ी के साथ, इसे ज़रूर यूज़ करें। मेरी खिचड़ी हो गई है रेडी, आप भी ज़रूर बनाइएगा। Thank you for watching and do subscribe the channel.